ये बल्ब जब तक जलेगा ना तब तक समझना है कि आपके सिस्टम में प्रॉब्लम है। नमस्कार दोस्तों, मैं अभिजीत आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ हमारे यूट्यूब चैनल MasterMind Tech में। दोस्तों, हमें जो कार होती है उसमें एक कॉमन प्रॉब्लम आती है, वो प्रॉब्लम कहलाती है करंट लीकेज की प्रॉब्लम। तो ये प्रॉब्लम ऐसी होती है, आपकी बैटरी भी एकदम प्रॉपर होती है, कुछ दिक्कत नहीं होती बैटरी में, स्टार्टर भी ओके होता है, अल्टरनेटर जो सब सिस्टम ओके होती है। लेकिन क्या होता है, आप गाड़ी अगर लॉन्ग टर्म के लिए खड़ी करते हो, लगभग दो दिन, तीन दिन, चार दिन ऐसे खड़ी करके रखते हो, तो उसकी बैटरी है वो पूरी डिस्चार्ज हो जाती है। गाड़ी के अंदर कुछ चालू नहीं रहता, पूरा सिस्टम, पूरी लाइट्स पूरी ऑफ भी कर देते हो तो भी बैटरी है वो पूरी डिस्चार्ज हो जाती है। और इस कंडीशन में क्या है, अगर बैटरी वायर निकाल के रखो और फिर चार दिन बाद वो लगाओ और स्टार्ट करो तो हो जाती है स्टार्ट। मतलब गाड़ी की जो सिस्टम होती है अंदर की, तो कहीं ना कहीं ये जो चालू रह रही है या फिर इसका करंट है ये लीकेज हो रहा है, तो ये प्रॉब्लम होती है। तो ये प्रॉब्लम किस तरीके से पहचानते हैं, ये प्रॉब्लम है या नहीं है, और किस तरीके से ये प्रॉब्लम ढूंढते हैं, असल में किस मॉड्यूल में प्रॉब्लम है। तो गाड़ी में कई सारे मॉड्यूल होते हैं, ईसीयू होता है, एयरबैग, एबीएस का मॉड्यूल होता है, बॉडी कंट्रोल यूनिट होता है, मीटर होता है, म्यूज़िक प्लेयर होता है। तो कौन सा मॉड्यूल ख़राब है या फिर कौन सा मॉड्यूल है वो जो करंट है वो कंज्यूम कर रहा है, लीकेज कर रहा है, तो ये कैसे पहचानेंगे, तो ये इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। तो ये देखो, ये Hyundai की आई ट्वेंटी है हमारी, ठीक है। तो ये छोटी मोटी चीज़ें हमने खोली है, ठीक है, डायग्नोस करते समय, और सोचा मैंने कि वीडियो बना देता हूँ, आपको भी प्रॉब्लम दिखाता हूँ और प्रॉब्लम कैसे फाइंड आउट करते हैं ये दिखाता हूँ, ठीक है। तो सारी चीज़ें चालू है, हमारा म्यूज़िक प्लेयर हो गया, सब चालू है, कुछ टेंशन नहीं, ठीक है। एसी वगैरह सब ओके, कुछ टेंशन नहीं है। एसी का सिर्फ गैस नहीं, बाकी पैनल वगैरह सब ओके, कुछ भी टेंशन नहीं है। तो सारी चीज़ें ओके, गाड़ी भी ओके। ये देखो मैं स्टार्ट करके तकड़ा, गाड़ी स्टार्ट हो रही है, कुछ भी लाइट नहीं, कुछ नहीं, डोर ओपन की लाइट है और एयरबैग की लाइट है, वो तो कुछ मतलब ऐसा मेजर नहीं है, चेक इंजन लाइट वगैरह कुछ नहीं है। तो अभी टेस्टिंग करते हैं। तो टेस्टिंग कैसे करेंगे, चाबी निकाल देंगे और सबसे पहले ये जो लाइट है ना, ये लाइट बंद करेंगे, तभी हमें जो प्रॉब्लम है ना ये हंड्रेड परसेंट मिलेगा। नहीं तो क्या टेस्ट करते समय कुछ दिक्कत आती है और प्रॉब्लम मिल नहीं पाता। तो इसके लिए ये सारी चीज़ें हैं जो मतलब गाड़ी बनने बंद होने के बाद भी चालू रहती है, जैसे कि अंदर की लाइट वगैरह है, ठीक है। तो ये बंद कर देनी है। पूरा डोर है, चारों डोर लॉक होने चाहिए। ये देखो, ये डोर का सिंबल दिखा रहा है ना, वो भी जाना चाहिए। ये देखो, ये डोर बंद कर दिया तो जाएगा, ठीक है। तो इसके लिए सारे डोर है ना, ये आपको बंद कर देने हैं, ठीक है। मैं अभी डोर बंद कर देता हूँ। ग्लास ओपन है, ग्लास ओपन रहेगी, कुछ टेंशन नहीं। चेक करना है गाड़ी के अंदर के सारे इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम है, ये अभी बंद हो गई, लाइट भी बंद हो गई, कुछ भी अभी चालू नहीं है, ठीक है। तो इस कंडीशन में है ना, हमारा जो वोल्टेज है या फिर करंट है ये लीकेज नहीं होना चाहिए। तो अभी चेक करते सबसे पहले इस गाड़ी में वाकई में करंट लीकेज हो रहा है या फिर और कोई प्रॉब्लम है।
वो बैटरी की जो पॉजिटिव लाइन है ना, अब हमें निकाल देनी है। तो अभी श्योर हो गए हम कि कुछ भी चालू नहीं है गाड़ी में, ठीक है। तो ये निकाल दी और ये ऐसा बल्ब लेना है, ये टी टेन नंबर का हमारा पार्किंग लाइट में लगता है ना वो बल्ब, वही बल्ब लेना है। यही बल्ब लोगे ना तो ये हंड्रेड परसेंट आपको ये प्रॉब्लम है ये सॉल्व हो जाता है। ज़्यादा वेटेज का बल्ब लेते हो तो छोटा मोटा लीकेज है तो वो पकड़ नहीं पाता, तो इसके लिए सबसे कम वेटेज वाला बल्ब यही आता है, ठीक है। तो एलईडी आता है लेकिन एलईडी प्रॉपर रीडिंग नहीं दिखाता, क्योंकि नहीं भी रहेगा लीकेज तो भी एलईडी जलता है, तो इसके लिए ये बल्ब एकदम प्रॉपर है, ठीक है। तो इसके लिए क्या अभी मैंने वायर निकाल दी, एक वायर मैं इस वायर में फंसा देता हूँ, ये देखो ये इस तरह फंसा दी, और एक वायर है ये इस टर्मिनल को फंसा देता हूँ। ये देखो ये बल्ब जल रहा है, मतलब हमारा वोल्टेज है या फिर करंट है ये लीकेज हो रहा है। ये बल्ब जलना नहीं चाहिए, और जलता भी है तो 10-15 सेकेंड बाद वो बंद होना चाहिए। ये देखो अभी भी जल रहा है, बंद होने का नाम नहीं ले रहा है और एकदम फुल पावर में जल रहा है। तो इसका मतलब है इस कार में वोल्टेज लीकेज की प्रॉब्लम है। मतलब हम गाड़ी ऐसे ही खड़ी कर देते हैं एक दो दिन के लिए तो उसकी बैटरी पूरी डिस्चार्ज हो जाएगी अगर गाड़ी स्टार्ट नहीं हो जाएगी, क्योंकि ये बल्ब जल रहा है, इसका मतलब है कहीं ना कहीं हमारा वोल्टेज लीकेज है, कुछ ना कुछ सिस्टम चालू तो रह रही है या फिर शॉर्ट सर्किट तो है।
तो कार रिपेयर में जो स्पेयर पार्ट लगते हैं वो हम मंगाते हैं boodmo से। boodmo एक ऐसा ऐप है जिस ऐप की मदद से आप घर बैठे बैठे किसी भी कार का कोई भी स्पेयर पार्ट मंगा सकते हैं। इस ऐप पे आपको कई सारे फीचर मिल जाते हैं, जैसे कि आप आपके कार का OEM catalogue देख सकते हो, उसमें कौन सा पार्ट किधर लगा है, उसका पार्ट नंबर क्या है, उसकी प्राइस क्या है, ये देख सकते हो। और आपको चाहिए तो परचेस कर सकते हो। परचेस करने के बाद मोस्टली पार्ट आपको पाँच दिन के अंदर डिलीवर हो जाता है। डिलीवर हो जाने के बाद भी वो पार्ट आपको नहीं चाहिए तो दस दिन के अंदर उसको रिटर्न करके अपना रिफंड ले सकते हो। तो boodmo पे ढेर सारे स्पेयर पार्ट अवेलेबल है, जैसे कि आपको प्योर जेन्युइन कंपनी का स्पेयर पार्ट चाहिए तो वो भी मिल जाता है। कुछ आफ्टर मार्केट अच्छी अच्छी कंपनियां होता है उनका स्पेयर पार्ट मिल जाते हैं, या फिर ओ ई स्पेयर पार्ट होते हैं वो भी स्पेयर पार्ट boodmo पे ईजिली अवेलेबल हो जाते हैं। boodmo की लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, इनकी वेबसाइट भी है उसकी भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है।
तो अभी हमारा वोल्टेज तो इस कार में लीकेज हो ही रहा है, ठीक है, लेकिन अभी गाड़ी में ढेर सारे मॉड्यूल लगे होते हैं। तो जैसे कि हमारा एक ये डिस्प्ले हो गया, इसके बाद हमारा एसी का पैनल हो गया, या फिर हमारा म्यूज़िक प्लेयर हो गया, क्लस्टर हो गया, या फिर ये जो एयरबैग रहते हैं इसका नीचे वो मॉड्यूल रहता है वो हो गया, आगे एबीएस का मॉड्यूल रहता है, ईसीयू रहता है, ये हो गया, बॉडी कंट्रोल मॉड्यूल रहता है डैशबोर्ड के नीचे, वो हो गया। तो ढेर सारे मॉड्यूल है इसमें, ऐसा नहीं है कि सब शॉर्ट है, उसमें से कोई एक मॉड्यूल है वो ख़राब होता है, वो शॉर्ट होता है, या फिर वही मॉड्यूल है वो हमारा जो वोल्टेज है वो लीकेज करता है, ठीक है। तो अभी क्या करेंगे, एक एक फ्यूज़ हटा के देखेंगे। हर गाड़ी में फ्यूज़ बॉक्स रहता है और हर एक मॉड्यूल का फ्यूज़ रहता है उसमें, तो एक एक अगर फ्यूज़ निकालेंगे ना तो हमें पता चलता है। लेकिन ये जो लाइट है ना ये हमें ऑफ ही रखनी है, ठीक है। ये ऑफ रख देते हो तो ये आपको एकदम अच्छे से रीडिंग आ जाती है, क्योंकि कैसे बहुत सी गाड़ी में ये जो लाइट है ना ये डोर बंद करने के पंद्रह बीस सेकेंड बाद बंद हो जाती है, तो तब तक वोल्टेज हमारा लीकेज बताता है, ठीक है। तो इसके लिए ये ऑफ कर देनी है, ठीक है। जैसे ये मैंने अभी ऑफ कर रखी है, ठीक है। और अभी मैं एक बार आपको बल्ब दिखाता हूँ जल रहा है या नहीं। ये देखो पूरी पावर के साथ बल्ब जल रहा है, ठीक है। तो अभी मैं क्या करूँगा, एक एक फ्यूज़ निकालूंगा और लड़के को बोलूँगा कि चेक करना, जिस फ्यूज़ निकालने के बाद लाइट बंद होती है तो प्रॉब्लम उसी मॉड्यूल में है या फिर उसी सिस्टम में है। तो अभी फ्यूज़ बॉक्स देखोगे ना आप तो आपको पता चलता है। तो ये देखो क्लस्टर का हो गया, टीसीयू मतलब ट्रांसमिशन कंट्रोलर, तो ये गाड़ी मैनुअल है, इसमें ट्रांसमिशन कंट्रोल नहीं है। या फिर आप निकाल के देख सकते हो, या फिर वन बाय वन कोई भी फ्यूज़ निकाल के देख सकते हो। जिस फ्यूज़ से चली जाती है ना लाइट, तो <laughs> बाद में ढूंढ सकते हो डायग्राम में किस चीज़ का फ्यूज़ है। ये देखो जैसे मैंने ये एक नंबर हटाया है, लाइट है गई है, ठीक है, लाइट है, दिखाता हूँ आपको एक बार। ये देखो फ्यूज़ निकाल दिया, लाइट जल रही है, ठीक है। तो ऐसा ही वन बाय वन फ्यूज़ निकाल के मैं चेक करता हूँ। निकालना है फिर उधर लगा देना है उसी का, नहीं तो इधर उधर कर दोगे तो प्रॉब्लम हो जाएगा, ठीक है। तो ये एक एक फ्यूज़ देखना लाइट जाती है क्या, जब जाएगी ना तो मुझे बता देना, ठीक है। ये हो गया, थोड़ा रुकना भी है क्योंकि कैसा कैपेसिटर्स वगैरह होते हैं ना, तो उसके लिए वो थोड़ा थोड़ी देर में लाइट चली जाती है, एकदम तुरंत नहीं जाती बहुत सी बार, ठीक है। ये निकाल दिए, देखो ये अभी लाइन है हमारी कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है। नहीं जा रही है ना, ये देखो ये भी निकाल दिया, गई है, चल रही है। ये देखो ऐसे सारे फ्यूज़ में हटा के देखता हूँ कि किस फ्यूज़ में या फिर किस सिस्टम में प्रॉब्लम मिलता है, ठीक है। तो ये पूरी लाइन में कर दूंगा यहाँ तक और बाकी के फ्यूज़ भी चेक करूँगा। तो सारे फ्यूज़ चेक करते समय मुझे प्रॉब्लम मिल गया, मैंने फिर से लगा के रख दिया वो फ्यूज़, ठीक है, क्योंकि आपको ऑन कैमरा दिखाना है, ठीक है। लाइट देखो जल रही है क्या, ये देखो लाइट जल रही है हमारी, ये देखो, ठीक है। तो अब प्रॉब्लमेटिक फ्यूज़ दिखाता हूँ या फिर प्रॉब्लमेटिक सिस्टम दिखाता हूँ। जैसे ही मैंने ये फ्यूज़ निकाला ना तो लाइट चली गई। देखो ये फ्यूज़ निकालता हूँ क्योंकि इसमें ना मेरी पकड़ भी नहीं जा पा रही, इसके लिए स्क्रू ड्राइवर की मदद से मैं निकाल रहा हूँ। ये देखो फ्यूज़ निकाला और अभी लाइट देखो, चली गई। ये डीम थोड़ी सी है क्योंकि डोर हमारा ओपन है, डोर भी लगा दूंगा ना तो पूरी की पूरी चली जाएगी। ये देखो डोर लगा दूंगा पूरी चली गई, देखो गई ना, ठीक है। तो अभी क्या है, ये फ्यूज़ किस सिस्टम का है ये भी बताता हूँ। फिर से एक बार इधर ही रखो कैमरा और मैं फ्यूज़ लगा देता हूँ वो, फिर देखना लाइट आती है या नहीं आती, ठीक है। ये देखो ये फ्यूज़ लगा दिया, जल गई। तो हंड्रेड परसेंट हम श्योर हो गए कि जो फ्यूज़ है ना, जिस सिस्टम का भी फ्यूज़ ये रहेगा ना, उसी सिस्टम में हमारा प्रॉब्लम है, वही सिस्टम है। ये हमारा वोल्टेज है उसको खा रही है बोल सकते हो, या फिर लीकेज कर रही है, ठीक है। निकाल दिया। किस चीज़ का फ्यूज़ है देखो, ये रूम लैम्प का है, इसके नीचे का ऑडियो का बीस एम्पियर का ये फ्यूज़ है हमारा ऑडियो का, मतलब हमारा जो म्यूज़िक सिस्टम है ना उसमें ही दिक्कत है। तो उसके कारण हमारी जो बैटरी है कार की वो बार बार डिस्चार्ज हो रही है और पूरी ज़ीरो तक हो जाती है, मतलब लाइट भी जलने लायक नहीं रहती चार दिन रखते हो ऐसे ही। तो तभी क्या है, ये फ्यूज़ तो मैंने निकाल दिया। तो अभी ये मुझे जड़ से ख़त्म करने के लिए प्रॉब्लम कि ऑडियो है ना, इसको रिप्लेस तो करना पड़ेगा या फिर रिपेयर तो करना पड़ेगा। तो अभी कस्टमर को पूछना पड़ेगा कि क्या करना है, ठीक है। अगर नया डालना है या फिर रिपेयर करना है या फिर ऐसे ही भी रख सकते हो। आप ये नहीं यूज़ करते तो फ्यूज़ निकाल के भी गाड़ी चला सकते हो, दिक्कत है आपकी वो फ्यूज़ निकालने से ही चली गई है। जैसे फ्यूज़ निकाल दिया, अभी बैटरी आपकी ड्रेन नहीं होगी, लेकिन म्यूज़िक प्लेयर नहीं चलेगा आपका, ये दिक्कत है। अगर कस्टमर को म्यूज़िक प्लेयर नहीं चाहिए, नहीं यूज़ करने वाला, बाद में लगाएगा जो भी करेगा, तो फ्यूज़ निकाल के रखो तब तक, तब तक कुछ भी दिक्कत नहीं आएगी, तब तक आपकी बैटरी ड्रेन नहीं होगी, आपका वोल्टेज लीकेज नहीं होगा। इस तरीके से ये काम करता है। देखो ये फ्यूज़ हमने फिर से निकाल दिया है, थोड़ा सा डीम जल रहा है, भाई डोर लगाओ। तो इसके लिए मैंने बोला कि डोर वगैरह लगाने हैं, सारे लाइट बंद कर देने। डोर लगा देंगे ना तो पाँच दस सेकंड के बाद ये लाइट चली जाती है। पाँच दस सेकंड भी दो तीन सेकंड में ही चली जाती है, कुछ गाड़ी में दस पंद्रह सेकंड लगते हैं, तो हर एक गाड़ी के हिसाब से रहता है, तो थोड़ा पेशेंस रख के भी ये काम करना पड़ता है, ठीक है। तो इसके लिए मैंने बोला कि फ्यूज़ निकाल के भी थोड़ा पाँच दस सेकंड वेट करके ही चेक करना है, फटाफट निकालोगे फटाफट लगाओगे ना तो प्रॉब्लम नहीं मिलेगा, ठीक है। तो ये जो प्रॉब्लम है ये ऑडियो का प्रॉब्लम है। तो अभी लाइट नहीं जल रही है, मतलब बैटरी डिस्चार्ज नहीं हो रही है, क्योंकि हमने म्यूज़िक प्लेयर में जो प्रॉब्लम था उसका जो सप्लाई जा रहा था उसमें ना वही सप्लाई ही हटा दिया, मतलब फ्यूज़ ही हटा दिया, वो सिस्टम he of हो गई है अभी, ठीक है। तो इसके लिए अभी बैटरी ड्रेन नहीं होगी। अब मैं वायर वगैरह लगा दूंगा ना तो कुछ भी दिक्कत नहीं है। आठ दिन गाड़ी खड़ी करो, दस दिन करो, पंद्रह दिन करो, पल्स सेल्फ में गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी, बैटरी ड्रेन नहीं होगी। ठीक है, छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी। आपको अगर छोटा मोटा नॉलेज है, थोड़ा बहुत नॉलेज है, तो आप खुद भी घर में इसको चेक कर सकते हो। लेकिन फ्यूज जिस जगह से निकालते हो तो उसी जगह वही फ्यूज़ लगा देना है, बाकी कोई इसमें रिस्क नहीं है, बाकी कोई टेंशन नहीं है। तो आशा करता हूँ ये जो वीडियो, ये वीडियो काफ़ी अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ ये वीडियो लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए, और आप नए हो आपने हमारे चैनल अभी सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल भी सब्सक्राइब कर दीजिए।